What's up everyone, welcome back to the channel. तो गाइस ये वीडियो उन सभी यूजी वाले स्टूडेंट्स के लिए है जिनके एग्जाम्स या तो चल रहे होंगे या फिर अभी शुरू होने वाले होंगे या फिर कुछ यूनिवर्सिटीज़ में तेईस चौबीस ऑफ दिसंबर मतलब दिसंबर एंड से हैं। तो सभी बच्चे ये वीडियो बड़े ध्यान से देखना, कुछ चीज़ें डिस्कस करूंगा, कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा जिसमें आपको मदद करूंगा कि किस तरीके से you can score high in your UG exams और आप बहुत अच्छा प्रिपेयर करके अपने सीजीपीए बढ़ा सकते हो। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं और समझते हैं कि यूजी वाले बच्चों को किस तरीके से कम समय में ज्यादा मार्क्स आ सकते हैं। चलिए लेट्स बिगिन। तो चलो यार शुरू करते हैं आज इस इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन, क्योंकि आप यूनिवर्सिटी एग्जाम्स देने जा रहे हो। तो गाइज तुम्हें पता है कि यूनिवर्सिटी एग्जाम्स, मैंने फर्स्ट पॉइंट भी यहाँ पे लिखा है, comparatively easier than what you did in twelfth. देखो जब आप इलेवन ट्वेल्थ में होते हो ना, जब आप स्कूल के एग्जाम्स दे रहे होते हो, तो आप लाइफ में वही चीजें कर रहे होते हो सिर्फ और सिर्फ, मतलब आप सिर्फ स्कूल पढ़ रहे होते हो और आपका टारगेट यही होता है कि मुझे अच्छा कॉलेज लेना है। अब आपने एक बार अच्छा कॉलेज ले लिया ना, तो अब बच्चों को आप देखो, कोई इंटर्नशिप कर रहा है, कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहा है, कोई अपना कोई स्टार्टअप बिल्ड कर रहा है, कोई कहीं और बिजी है। तो हर बच्चा सिर्फ पढ़ाई नहीं कर रहा, हर बच्चा अपने करियर को लेके थोड़ा-थोड़ा कुछ ना कुछ एक्सप्लोर कर रहा है, कुछ ना कुछ बनाने की कोशिश कर रहा है, बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है, सीखने की कोशिश कर रहा है, एडिशनल कोर्सेज कर रहे हैं बच्चे, कॉम्पिटिटिव कोर्सेज में बिजी हैं। तो सिर्फ यूनिवर्सिटी एग्जाम्स तो बच्चे नहीं दे रहे हैं। अगर आप सिर्फ यूनिवर्सिटी एग्जाम्स दे रहे हो तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि भैया कुछ नया करो साथ साथ, सिर्फ इनमें आपको फोकस नहीं करना। अगर आप सिर्फ इन पे फोकस करते रहोगे तो आपका ओवरऑल डेवलपमेंट ही नहीं होगा, जो इस एज में बहुत इंपॉर्टेंट है। ये 18 से 22 वाला एज बेटा आपके ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए बना है, आपके अच्छे करियर के लिए बना है। सिर्फ किताबें पढ़ने से अब नहीं होगा। That is the only reason आप देखोगे कि यूनिवर्सिटी में कोई बच्चा ट्यूशंस नहीं पढ़ता है जैसे ट्वेल्थ में पढ़ी। यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के लिए कोई खास यूट्यूब चैनल्स नहीं है। मैंने बनाया, मैंने फाइनेंशियल अकाउंटिंग ऑलमोस्ट आपको बहुत सारी पढ़ाई और मैं पढ़ा रहा हूं, मैंने इसीलिए बनाया। मैंने कहा इस बार फर्स्ट सेम के साथ शुरू करूंगा और जब बच्चे सेकंड सेम में आएंगे फिर सेकंड के सब्जेक्ट्स पढ़ाऊंगा जो मैं पढ़ा पाऊंगा जितना भी मेरे पास समय होगा, थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, ताकि यूजी वाले बच्चों के लिए भी मैं बहुत सारी चीजें प्रोवाइड करा पाऊं जो यूट्यूब पे किसी ने नहीं करी। और आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया, I am very much thankful for that. मैंने जितना भी मुझे टाइम निकल सकता था मैंने अपना बेस्ट दिया है और मैं दे रहा हूं, मैं कोशिश कर रहा हूं। उसके साथ साथ समझो आपके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है कि आप किस तरीके से चीजें पढ़ते हो, राइट। तो सबसे पहले ये समझो कि तुम्हें स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। ये एग्जाम्स बिल्कुल भी आपके ट्वेल्थ जैसे टिपिकल नहीं होते। मतलब टिपिकल क्या यार, आता तो बुक्स में ही है। ट्वेल्थ में भी जो चीजें पढ़ी थी वही आई थी आपके एग्जाम्स में भी, यहाँ पे भी आपका जो सिलेबस है वही आना है, ठीक है। कहना मैं ये चाहता हूं कि आपका चेकिंग भी सिंपल रहती है, पेपर पैटर्न बहुत सिंपल है, आपको कोई वो इतने सारे चौंतीस पैंतीस क्वेश्चन नहीं करने होते जैसे ट्वेल्थ में करने होते हैं, पांच से छह क्वेश्चन आपको करने हैं, आपका काम हो जाएगा। तो पहली चीज कंपैरेटिवली इजी है। दूसरी चीज चॉइस ही चॉइस।
आपके पास यहाँ पे चॉइसेस बहुत है, हर क्वेश्चन में चॉइस। थ्योरी समझ में आती है, थ्योरी कर लो, प्रैक्टिकल छोड़ दो। प्रैक्टिकल समझ में आता है, प्रैक्टिकल कर लो, थ्योरी छोड़ दो। तो यहाँ पे चॉइस बहुत होती है, समझ रहे हो। इतनी चॉइसेस आपको कभी नहीं मिलती। यूनिवर्सिटी एग्जाम्स का पैटर्न ही इस तरीके से बनाया गया है क्योंकि ये भी समझते हैं कि बच्चा कहीं ना कहीं एंगेज्ड है, बच्चा अपने करियर को लेके सीरियस है, कंसर्न्ड है, वो चीजें कर रहा है। तो आपको यहाँ समझना है कि आपको बहुत सारी चॉइसेस मिलने वाली है। अगर आपको थ्योरी अच्छी नहीं लगती आप प्रैक्टिकल अटेम्प्ट कर सकते हो, प्रैक्टिकल अच्छा नहीं लगता आप थ्योरी अटेम्प्ट कर सकते हो। कंप्लीटली पेपर ही थ्योरी का है तो फिर उस सिनेरियो में आपको लिखना आना चाहिए। That is my third point. जिसको लिखना आता है उसके मार्क्स आएंगे। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैंने चार से पांच डिग्रीज करी हैं आफ्टर ट्वेल्थ, और सब में मैं सिर्फ एग्जाम से पहले पढ़ना शुरू करता था एक महीना बिफोर, क्योंकि मैं पढ़ा भी रहा था, मैं अपने और बिजनेसेस भी बिल्ड कर रहा था, मैं चीज़ें सीख भी रहा था, मैं खुद को डेवलप कर रहा था, मैं अपने स्किल्स पे काम कर रहा था। तो I was doing multiple things. तो मैं एग्जाम से एक महीना पहले उठता था एंड मैं हर अपनी डिग्री में टॉप टेन में रहा हूं अपने कॉलेजेस में, टॉप टेन में, कभी मैं इससे बाहर नहीं गया। उसका एक ही कारण था, मुझे लिखना आता था। लिखना आने से क्या मतलब है सर? बेटा लेंथ मैटर करेगी यहां पे। यहां पे you have to be expressive. आपको जो भी पता है ना यार उस टॉपिक के बारे में लिख दो। ट्वेल्थ में क्या करते थे? स्ट्रेट टू द पॉइंट लिखते थे। यहां टू द पॉइंट नहीं, यहां तो तुम्हें आस पास अड़ोस पड़ोस चाचा मामा के बारे में उस टॉपिक के जो भी पता है सब लिख दो, एक्सप्रेस करो। तीन चार पेज का आंसर भी लिखना पड़ेगा यहां पे आपको। तो यू हैव टू राइट, लिखना सीखो, उस टॉपिक को पढ़ो, उस टॉपिक के बारे में आपको जो पता है ना यार लिखाओ, एक्सप्रेस करना सीखो। You have to be expressive. दूसरा, चार्ट्स बना के आओ। चार्ट्स का मतलब फ्लो चार्ट्स, कोई एडवांटेजेस लिख रहे हो, लिमिटेशंस लिख रहे हो। फॉर एग्जांपल कॉन्सेप्ट आया, explain the concept of delegation, आपके एग्जाम में आ गया। तो आप डेलीगेशन में क्या लिख के आओगे? डेलीगेशन का मीनिंग, डेलीगेशन की इंपॉर्टेंस, डेलीगेशन के एलिमेंट्स, डेलीगेशन के चार्ट्स बना दो। डेलीगेशन नहीं होगा तो क्या होगा, पांच पांच छह छह एग्जाम्पल्स लिख दो। This is how you frame answer, और इस आंसर पे पूरे नंबर मिलेंगे, राइट? तो चार्ट्स बनाओ, लेंथ का ध्यान रखो, उसके बाद पॉइंट्स में लिखो, पैराग्राफ्स में मत लिखना। पैराग्राफ में तो एक पैराग्राफ तुम्हारा पेज पे आ जाएगा, बात खत्म। उससे ही अगर तुम पॉइंट में कन्वर्ट करोगे तो वो दो तीन पेज भर देगा। तो पॉइंट्स में लिखो, अच्छे से अंडरलाइन करके चीजें, खुद को एक्सप्रेस करो। तो अगर आपने लिखना सीख लिया ना यार, आपका काम हो जाएगा। तो फोकस करना कि शीट भर के आनी है। यहां पे मैं तुम्हें बोल रहा हूं, शीट भरो, जितना शीट भरोगे उतना फायदे में रहोगे भैया। शीट भर के आना पूरी तरीके से, ठीक है। उसके बाद देखो मोर रिपीटेटिव क्वेश्चंस, बहुत रिपीट होता है, बहुत बहुत रिपीट होता है बेटा जी। तो प्लीज अच्छे से सैंपल मिलते हैं मार्केट में, छोटे छोटे सैंपल्स होते हैं इसमें, छोटे छोटे से आते हैं, बुकलेट्स आती हैं, अलग अलग ब्रांड्स की आती हैं, अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग यूज़ करी जाती हैं। यूजुअली यूनिवर्सिटी के बाहर मिल जाती हैं, लाइब्रेरी में मिल जाती हैं, तो वो चेक करो पिछले पाँच छः दस साल में क्या क्या आ रहा है। आप देखोगे लगभग रिपीट हो रहा है क्वेश्चन हर साल, हर साल, हर साल, एवरी ईयर क्वेश्चन कॉमन है। तो आप रिपीटेटिव क्वेश्चन बहुत पाओगे। अच्छे से रिपीटेटिव क्वेश्चंस पढ़ के जाना, देख के जाना, काफी कुछ आपके एग्जाम में आएगा, काफी कुछ आएगा। और तुम्हें लिखना है भाई, तुम फर्स्ट सेम में हो ना, ऑलमोस्ट सब कुछ तुमने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है। बिजनेस लॉज नया सब्जेक्ट है, उस पर भी बहुत सारे मैंने कोशिश कर दी, बट मैं लैक ऑफ टाइम था, इस बार नहीं मैं अपलोड कर पाया। अगले साल जो बच्चे फर्स्ट सेम में आएंगे उनके लिए मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सेम टू के सब्जेक्ट्स कोशिश करूंगा एटलीस्ट दो सब्जेक्ट्स कवर करूं, क्योंकि यार देखो तुम देखते हो मेरे पास बहुत सारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, है ना। मुझे इलेवेंथ के भी तीन सब्जेक्ट्स करने हैं, ट्वेल्थ के भी तीन सब्जेक्ट्स करने हैं, सिर्फ यूट्यूब ही नहीं मेरे ऑनलाइन बैचेस में भी करने हैं, मुझे ऑफलाइन भी पढ़ाना है, मैं सी यू ई टी वाले चैनल पे भी काम कर रहा हूँ, उसके अलावा मैं करियर काउंसलिंग भी करता हूँ बच्चों की, मल्टीपल बच्चों की हेल्प करने की कोशिश करता हूँ, तो I have a lot to do. अब तुम सोचो इतना काम एक अकेला इंसान किस तरीके से करे, तो that is why मैंने तुम्हें बोला कि मैं जितना कर पाऊंगा मैं कोशिश करूंगा। पी वाई क्यूज देखो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखो, उसके साथ साथ I will request everyone, अगर आपके पास कोई भी रिसोर्स है, रिसोर्स इन द सेंस कि आपके पास कोई अच्छे नोट्स बने हुए हैं, आपके पास आपने यूजी के लिए आपने अगर एग्जाम्स दे दिए तो आपके पेपर होगा आपके पास, आपके पास कोई पी वाई क्यू कोई सैम्पल पेपर है, आपके टीचर्स ने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, तो प्लीज़ आप वो मेरे तक भेज दो, मुझे इंस्टाग्राम पे शेयर कर दो, मुझे मेल कर दो, मेरा मेल आपको मेरे चैनल पे ही मिल जाएगा, आप मुझे मेल कर दो तो मैं वो वीडियो के थ्रू बच्चों तक पहुंचा दूंगा। हो सकता है कि आपका रिसोर्स किसी की हेल्प कर दे अच्छे मार्क्स लेने में, ठीक है। तो प्लीज ध्यान से समझो, रिपीट बहुत होंगे क्वेश्चन, स्ट्रेस मत हो, पढ़ो, तुम्हें पेपर में लिख के आना है, ठीक है। और अगर तुम्हें प्रैक्टिकल नहीं आता थ्योरी कर पाओगे, थ्योरी नहीं आती प्रैक्टिकल कर पाओगे, कुछ ना कुछ कर पाओगे। यहाँ पे तुम फेल होने वाली कोई मतलब ही नहीं है और नंबर अच्छे रहेंगे तुम्हारे, तो स्ट्रेस मत लेना, एक्सप्रेसिव रहना। चेक पीवाईक्यूज, ये मैंने बता दिया, पीवाईक्यूज देखो बहुत रिपीट होते हैं और आप बहुत अच्छा कर पाओगे, ठीक है। तो मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी का तो पता ही है कि एग्जाम्स 20 दिसंबर के बाद शुरू हो रहे हैं। मेरा बर्थडे 20 दिसंबर को होता है बाय the way, <laughs> तो 20 को तो बढ़िया दिन रहता है मेरे लिए। तो आफ्टर that आपके एग्जाम शुरू हो रहे हैं, तब तक हम सारी ही चीज़ें मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। फाइनेंशियल अकाउंटिंग मैंने ऑलमोस्ट आपको सारी करा दी है, जबकि 70 से 75% वही आती है जो इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी हुई है। कुछ 4-5 चैप्टर्स नए हैं वो मैंने करा दिए हैं, एक आधा रह गया है वो भी मैं करा दूंगा आप लोगों को, सारे बेसिक समझा दूंगा तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। उसके साथ साथ मैं फिर बोलूंगा आपके पास कोई भी रिसोर्स है तो प्लीज मेरे तक शेयर कर देना, मैं सब बच्चों तक शेयर कर दूंगा।
राइट। एंड एक चीज और मैं आपको बोलना चाहूंगा कि कोई बच्चे ऐसे हैं जिनके पास थोड़ा सा फ्री टाइम होता है, जो यूनिवर्सिटी लेवल पे हैं, और वो मेरे साथ काम करके हेल्प कर सकते हैं मुझे बच्चों के लिए चीजें बनाने में। कोई भी दो चार पांच बच्चे, इफ यू थिंक कि आपके पास दिन का एक दो घंटा एक्स्ट्रा है और आप मेरे साथ काम करके हम मिलके यूनिवर्सिटी वाले स्टूडेंट्स के लिए कुछ बनाते हैं, तो यू आर मोस्ट वेलकम। मैं चाहता हूं कि अब हमारा यंग जनरेशन मेरे साथ आए। इलेवन ट्वेल्थ के लिए हम मिलके कुछ काम कर सकते हैं। आपको कोई स्किल आती है, आप एडिटर हो, आप ग्राफिक डिजाइनर हो, आप किसी भी तरीके से बच्चों के लिए हेल्प कर सकते हो, तो you are most welcome. Just reach out to me over Instagram या मेल कर दो मुझे, या फिर लिंक्डइन पे मुझे मैसेज करो। लिंक्डइन पे मैं बहुत एक्टिव रहता हूँ, अगर आप कनेक्ट नहीं हुए तो लिंक्डइन पे कनेक्ट करो और हम मिलके ज़रूर चीज़ें और बेहतर बनाएंगे। ऑल राइट, तो all the best everyone, thank you so much guys for joining in. ये चीज़ें इनका ध्यान रखना, आपके एग्जाम्स बहुत अच्छे होंगे and trust me on this part, तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैं जितना कर सकता हूं मैं पूरी कोशिश करूंगा, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं आने दूंगा। Thank you so much everyone, I am gonna see you all super soon. Till then see ya, take care, bye bye.